दोस्तों welcome back to government job walah SSC Preparation। इस video में हम बात करने वाले हैं कि जो बच्चे speed नहीं इंक्रीज़ कर पा रहे हैं, काफ़ी कोशिश कर रहे हैं और वो डीमोटिवेट हो जा रहे हैं because वो लिख तो ले रहे हैं बट वो पढ़ नहीं पा रहे हैं। और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनकी 70 वर्ड्स पर मिनट की speed है, 60 वर्ड्स पर मिनट की speed है, वो 80 तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। और जिनकी 80 वर्ड्स पर मिनट है वो 90 वर्ड्स पर मिनट नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो ये चीज़ें ग्रेड सी के लिए भी अप्लाई होंगी और ग्रेड डी के लिए भी अप्लाई होंगी। तो video को ध्यान से पूरा देखिएगा, ओके? क्योंकि कई बच्चों के क्वेश्चंस आने सर कि हम लिख तो ले रहे हैं बट पढ़ नहीं पा रहे हैं। कुछ बच्चों के क्वेश्चंस आने हैं कि सर हम 70 से 80 कैसे पहुँचें, 70 से 90 कैसे पहुँचें। तो ये video उन लोगों के लिए। देखिए, बेसिक सी चीज़ आपको फॉलो करनी है, कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना है। सबसे पहली बात तो ये समझो, बेसिक सी strategy फॉलो करनी है। और आप जो भी स्पीच लिख रहे हैं उस स्पीच को कम से कम 3 बार लिखिए। ये मैंने कई बार आपको बताया हुआ है, अपने जितने भी वीडियोस मैंने बताए हैं कि shorthand की speed कैसे इंक्रीज़ करें, उसमें मैंने ये बताया हुआ है कि आपको एक स्पीच कम से कम 3 बार लिखनी है और वो 3 बार आपको एक ही दिन में नहीं लिख लेनी है। ऐसे आपने अभी मान लीजिए एक स्पीच लिखी, ओके, आपने उसको पढ़ा और आप नहीं पढ़ पाए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। दोबारा 1 घंटे बाद उस स्पीच को लिखिए और फिर पढ़िए, नहीं पढ़ पाए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको उस समय करना क्या है जब वो स्पीच आप पढ़ रहे हो, आपको ये करना है कि कौन से वर्ड्स आप नहीं पढ़ पा रहे हो और कौन से वर्ड्स में आपको दिक्कत आ रही है, या फिर स्पीच जब आप सुन रहे हैं तो ऐसे कौन से वर्ड्स हैं जो जिनकी आउटलाइन बनाने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, उन वर्ड्स को ध्यान में रखना है, अंडरलाइन करना है और उनको एक अलग shorthand की कॉपी में लिखना है और उन, उन वर्ड्स की आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जब आप ये चीज़ें करोगे, दोबारा लिखोगे, फिर भी कई वर्ड्स फंसेंगे। हो सकता है वही वर्ड्स फंस जाएँ जो आपको लास्ट स्पीच जब आपने लिखी थी उसमें उसमें फंसे। तो आपको इस तरह से प्रैक्टिस करनी है और जब वो दिन बीत जाएगा तो वही स्पीच आपको नेक्स्ट डे लिखनी है और फिर उसको पढ़ना है। आप देखना, आप 70 टू 80% आपकी जो एक्यूरेसी है पढ़ाई पढ़ने में स्पीच को, वो आपकी इंक्रीज हो जाएगी। देखिए, बहुत बड़ी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं ऐसे ही प्रैक्टिस करता था, आपको भी ऐसे ही करना है। एक स्पीच को कम से कम 3 बार लिखना है। और अगर आप पहली बार, मान लीजिए आपने पहली बार कोई स्पीच लिखी, आप पढ़ नहीं पा रहे हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, छोड़ दो, दोबारा उसी स्पीच को लिखो और फिर पढ़ने की कोशिश करो। उससे क्या होगा, वो जो स्पीच रहेगी कहीं ना कहीं आपके माइंड में कुछ ना कुछ वर्ड्स बैठ जाएंगे और जब आप स्पीच को पढ़ोगे तो आप रिलेट कर पाओगे कि हाँ यार ये वर्ड आया था। इस तरह से क्या होगा, आपको कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है। सबसे बड़ी चीज़ होती है shorthand में कि आपका कॉन्फिडेंस कैसे इंक्रीज हो रहा है। अगर वो इंक्रीज नहीं होगा ना तो आप कितना भी अच्छा लिखते हो आप वर्ड्स को नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ, कि एक दिन में कम से कम पाँच से छः स्पीच लिखनी है और वही स्पीच आपको अगले दिन भी लिखनी है, ठीक है। अगर आपका पूरा दिन का टाइम है, अगर आप ऑफिस जाते हैं या ऑफिस के बाद पढ़ाई करते हैं तो फिर आप दिन में दो से तीन स्पीच लिखिए, इतना इनफ हो जाएगा। लेकिन आपको देखो प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ना। अगर आप एक स्पीच को लिख रहे हैं, उसको नहीं पढ़ पा रहे हैं और फिर आप उसको छोड़ दे रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नहीं यार मैं दूसरी स्पीच लिखता हूँ, तो भाई साहब आपकी प्रैक्टिस किधर से हुई? आपने जो वर्ड्स नहीं पढ़ पाए उनकी तो आपने प्रैक्टिस ही नहीं करी ना। और जब आप ये प्रैक्टिस करोगे जिस तरह से मैंने आपको बताया है, तो वही वर्ड्स क्या होता है कि रिपीट होने लग जाते हैं। आपको जैसे बो, वो बोलेगा कि जैसे कि कई लोग होते हैं उनको का लिखने में प्रॉब्लम हो जाती है, लिख तो लेते हैं पढ़ नहीं पाते हैं। तो ये जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ना, इससे आपका ज़रूरी से ज़रूरी है कि आपका इम्प्रूवमेंट हो जाएगा सिर्फ एक हफ्ते में। आप ये काम देखो, जब भी आप स्टेनो लिखना शुरू करते हो ना, तो ज़रूरी नहीं है कि आप उसको एक बार में पढ़ ही दोगे, ऐसा नहीं होता है। जिस बंदे ने पहले दो साल प्रैक्टिस कर रखी होती है, अगर उसने थोड़ा सा गैप दिया है तो और उसको आप बोलोगे भाई लिख दो, तो उसको भी प्रॉब्लम हो जाती है। पहली बार लिखने में लिख तो लेगा पर शायद वो पढ़ ना पाए, कई लोग तो लिख भी नहीं पाते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं, तो अपने आप को डीमोटिवेट आपको नहीं करना है। जो तरीका मैंने बताया उसको फॉलो करो। एक दिन में अगर हो सके तो चार से पाँच स्पीच लिखो, आप भले ही कुछ भी कर रहे हो, और उन स्पीच को दोबारा से रिपीट करो और जो वर्ड्स में प्रॉब्लम हो रही है उसको अलग कॉपी में लिख करके उनकी प्रैक्टिस करो। और ऐसा नहीं कि आपने उस दिन उन वर्ड्स को लिख करके प्रैक्टिस कर लिया फिर आपने उनको छोड़ दिया, रिवाइज़ नहीं किया। उन वर्ड्स को रिवाइज़ भी करना है। रिवाइज़ करने में कितना टाइम लगेगा? वर्ड्स को सामने रखो, दूसरी कॉपी उठाओ, उन वर्ड्स की प्रैक्टिस करते जाओ और लिख लोगे, उसके बाद जो आपने लिखा है उन वर्ड्स को पढ़ने की भी कोशिश करो। ये चीज़ें आपको करनी है। ये चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, जो मैं करता हूँ वही आपको बता रहा हूँ। अगर मुझे स्पीड बढ़ानी होती है तो मैं यही करता हूँ, कुछ नई चीज़ नहीं बता रहा हूँ आपको। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, आपको फॉलो करनी है। ओके, आप इसको इम्प्लीमेंट करिए। अगर आपको रिजल्ट मिलता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, नहीं मिलता है तो भी बताइएगा, लेकिन मैं गारंटी दे रहा हूँ रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी स्पीड जितनी भी है उससे कम से कम दस से बीस वर्ड पर मिनट डेफिनेटली जो है बढ़ने वाली है। ठीक है, तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो और इससे आपको कुछ फ़ायदा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो TELEGRAM Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंड इंस्टाग्राम की आईडी डिस्क्रिप्शन में है। आप मुझे आप इंस्टा में फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो डायरेक्टली आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है जी, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye, take care.